तो जी हाँ दोस्तों, चलिए आपको 2024 में ऑनलाइन Aadhar card download किस तरह से किया जाता है। तो अगर आप कभी भी Aadhar card को प्रिंट करना चाहते हो तो किस तरह से करते हैं, इसी इस लाइव प्रूफ करके मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो देखते रहिए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। इसके लिए सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र को ओपन करना है दोस्तों। चलिए मैं एक ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। तो इस पर आपने सबसे पहले क्या टाइप करना है ये ध्यान से देखते रहिए दोस्तों। देखिए, सबसे पहले आपने इस पर Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करना है, जैसे कि U I D A I इतना ही लिखना है। तो ये देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो इस पर पूरा आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ओपन कर लेते हो तो साइट कुछ इस तरह से लोडिंग लेगी। तो इंतज़ार करना है उसका थोड़ी देर में। जैसे ये ओपन हो जाती है तो इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो आपने इसमें ये देखिए यहाँ पर U I D A I जो लिखा हुआ है इसी की वेबसाइट आपको ओपन करनी है। तो साइट जैसे ही ओपन हो जाती है दोस्तों तो आपको सबसे पहले इस तरह से देखने को मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर इंग्लिश लिखा है, हिंदी लिखा है। तो आपने इसके ऊपर भाषा को चुनना है। जैसे कि जैसे ही आप चुन लेते हो तो उसके बाद welcome लिखा हुआ आएगा। तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो साइट कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी आपको। तो इसमें आपने धीरे से स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। ये देखिए यहाँ आपको देखने को मिलेगा update Aadhaar card, get Aadhaar. तो आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने गेट आधार के ऊपर क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है download आधार, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो साइट दोबारा कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए आपने इसे ऊपर की तरफ करना है। तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा, ये देखिए बहुत सी साइटें आपको नज़र आएंगी इसमें, जैसे कि ये देखिए download आधार, इसी के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपको साइट इस तरह से देखने को मिलेगी दोस्तों। Aadhar card को download करने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, ये देखिए सबसे पहले Aadhar card, दूसरा enrollment ID, बीटरूट आईडी, इन नंबरों की आपको सख्त ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों। तो चलिए मैं Aadhar card को ले लेता हूँ। ये देखिए ये Aadhar card है। इस Aadhar card को ये जो नीचे आपको दिख रहा है एंटर आधार नंबर, ये देखिए यहाँ पर आपने आधार नंबर को डालना है और उसके बाद आपने एक एंटर कैप्चा लिखा है, यहाँ पर आपने इस कैप्चा जो लिखा है इसे यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद ये जो सेंड ओटीपी जो है ये आपके Aadhar card से जो नंबर लिंक होगा उसी के ऊपर एक ओटीपी जाएगा, जिसे आपने फिलअप करके आपने जैसे ही ये देखिए जैसे मैं सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो एक मैसेज जो है रजिस्टर्ड नंबर पर चला जाएगा। जैसे कि जैसे ही वो ओटीपी आ जाता है, ये देखिए मैंने भेज दिया है, ये देखिए ओटीपी आ गया है, इसे मैं यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ। ये देखिए ओटीपी को आप जैसे ही ये देखिए यहाँ पर भी ओटीपी आ गया है, ये देखिए यहाँ पर मैं ओटीपी को फिलअप कर देता हूँ। ये देखिए ये देखिए तिरासी उनचास पच्चीस, इसे मैं फिलअप कर देता हूँ दोस्तों। फिर आपने वेरीफाई नंबर पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इसे क्लिक कर देते हैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा, थोड़ा सा वेट करना है आपने। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको नज़र आएगा congratulation your Aadhaar card has been successful downloaded. तो ये आपका download हो चुका है। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, इसे download करने के लिए आपको एक password की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों। इस password को आपको किस तरह से क्रिएट करना है दोस्तों, ये देखिए ये जो आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है, इसमें आपने password को सबसे पहले जो Aadhar card के ऊपर आपका जो नाम है उसके चार अक्षर लेने हैं और डेट ऑफ बर्थ के चार अक्षर आपने और लेने हैं, उनको आपने उस password में डालना है। तो चलिए आपको दिखा देते हैं। चलिए बैक चलते हैं। ये देखिए ऊपर ऊपर की तरफ तीर लगा हुआ है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है दोस्तों। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। तो आपने देखना है कि Aadhar card कहाँ पर download हुआ है, download के ऊपर आपने क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ।
जैसे ही आप क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर Aadhar card जो है वो डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक कर देते हो तो इसमें आपको कैसे दिखेगा दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर आपको एक password डालने के लिए दिख रहा है। जब तक आप password नहीं डालेंगे तो आप उसे नहीं देख सकते। तो password क्या डालना है इसमें वो मैंने आपको बता दिया है। आपने Aadhar card के चार अक्षर लेने हैं अपने नाम के, और डेट ऑफ बर्थ जो आपकी ईयर्स की है उसे आपने इसमें डालना है। तो चलिए मैं नाम के चार अक्षर डाल देता हूँ। तो उसके बाद मैं जो है इसमें अपनी जो डेट ऑफ बर्थ लास्ट की है उसे मैं चार अक्षर डाल देता हूँ। तो चलिए उसे भी डाल देता हूँ डेट ऑफ बर्थ को। ये देखिए दोस्तों, देखते रहिए। ये देखिए जैसे ही आप इसे डाल देते हो तो ओपन करना है इसे। जैसे ही मैं ओपन कर देता हूँ, ये देखिए इस तरह से आपको Aadhar card जो है ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आपने ये देखिए ये पूरा आप जो है इसमें देख सकते हैं। तो इसे प्रिंट कैसे करना है, तो प्रिंट के लिए मैं बता दूं दोस्तों, ये देखिए थ्री डॉट के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर देते हैं कर देते हो, ये देखिए यहाँ पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और प्रिंट भी निकाल सकते हैं। चलिए मैं इसके ऊपर आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए ये है प्रिंट, ये है डाउनलोड। तो चलिए मैं प्रिंट के ऊपर आपको करके दिखा देता हूँ। ये देखिए जैसे आप प्रिंट के ऊपर चल जाते हो तो आपको जो भी आपने प्रिंटर लगा रखा हो तो आप उसे प्रिंट भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपने डाउनलोड इसे करना है तो आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिल रहा है दोस्तों, तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। I hope hope कि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों।